तो आपको एंदरोल के इस तरह से होना है इस वीडियो में आपको पूरी इंपूर्मेशन शेयर करने वालो ओलाइट वीडियो को आप पूरा कम्प्रिट ले देखना आगे बढ़ते तो सबसे पहले आपको अपने जो भी ब्राउजर है आपको ओपन करना है और ब्राउजर आपको अपको सर्च करने है स्वयम सर्च करोंगी तो आपको फस्त लिंक मिलेगा उसके उपर आपको क्लिक करना है जैसे आपके पस में आपके सामने एक वेब पेज ऑपन भी जाएगा वो वईब पेज कुछ इस तरह से आपका ओपन ओजगा जैसे आप देख पा रहे हो इस वेब पेज के ओपन होने के बाद में सबसे पहले आपन करेंगे ट्रजिस्ट्रेशन या साइन इन करेंगे तो उसके लिए आपको यहां आपको क्लिक करना होगा जैसे आपको क्लिक करोंगे यहां पर क्लिक करना है जैसे आप साइन इन पर क्लिक करोंगे तो यहां पर जो तो आपको यहां से करना पड़ेगा तो मैं यहां से Google पे क्लिक कर लेता हूं जैसे मैंने Google पे क्लिक किया तो यहां पर जो भी मेरे mezahunuz हो चुका है अगर आपने को लिया है त्वे माय कोसे हैं पर हम एसी अप साइनछ और को ना देभा है अब बात करने आपको कोर्स में कू diesel होने के क्लिक करना घंब तो आपको चेज़िए लिगा और पे अ साथा न 쪽 पर कुछ टच वर नहीं करना है, कुछ यहां पर चूज नहीं करना है, आपको सीधा जाना है, फिल्टर स्में, फिल्टर स्में जाने के बाद में आपका next option होगा, national coordinator, ठीक है, national coordinator में आपको जाओंगे, तो यहां पर आपका एक all option है, इस all option को हटाकर के यहां पर लिखना है, ठीक है, जैसे AICT लिखोंगे, बाकी में कोई change नहीं करना है, बाकी course tuition है, वो भी all पर रहने दो, exam date है, all पर रहने दो, exam credits है, वो भी all पर रहने दो, and even category भी आपको जो है, all पर रहने देनी है, ठीक है, अब देखोंगे, अब यहां से आप जो है, 7th course आप देखोंगे, जो यहां पर आप क्लिक करोंगे, इस course की पूरी information जो है, आपके सामने जो है, web page के तुरू यहां पर show हो जाएगी, all right, देखे, यह कुछ इस तरह से होगे, तो पहले आपको join नहीं करना है, पहले कुछ instruction है, वो आप देख लो, पढ़ लो, all right, इसका जो link है, मैं आपको description box में available करवा दोंगा, तो वहां से आप पढ़ सकते हो, देखे, यहां पर summary है, तो मैं summary के बारे में थोड़ा बता देता हूँ, course is upcoming है, अब कभी मिलब यहां पर आने वाला है, ठीक है, तो यह सबसे अच्छी बात है, पिछली बार जो मैंने इसी, जो है, ISRO और IARS वाला course अपड कर्षाट हो रहा है, 24 जैन से, ठीक है, 24 जनवरी से start होगा, 2022, and खतम हो जाएगा यह 9 मई, 2022, इस तरह से आपका 15 विक में यह course आपका हो जाएगा, अलाइट, लेवल के बारे में बात करते हैं, तो आपका undergraduate level है, अलाइट, यह बात करते हैं, अब आपका certificate का कुछ तरह से हो the course include four modules at the end of the each modules you will have to appear for an assignment squeeze the final examination will be conducted at the end of the course the certificate will be issued based on the internal and the final marks obtained internal marks आपका course आपने join किया है तो वो किस तर से आपने join किया है final marks आपको exam के तरो होगा उस हिसाब से आपको certificate प्रोवाइड होगा यह जो four modules लिखा है four module actual में यह module से आपको यह आप तो आप थोड़ा सा इसको देखोंगे यह देखो यह आपके four modules है यह one modules यह आपका one modules यह आपका two modules यह three modules और यह आपका यह four modules ठीक है तो आप इसको अच्छे से ड्रीड कर लेना अगर मैं पूरा जो explain करने किया तो वीडियो बहुत lengthy हो जाएगा ठीक है अच्छा इसमें एक option है जॉइन का यह तो गया course का information जैसे आप जॉइन पर क्लिक करोंगे तो आपको कुछ open हो जागे इस तरह से अच्छा एक और बात है अगर आप पहले से sign in नहीं करते हो तो join पर क्लिक करने के बाद में आप वापस Swam के home page पर जाओंगे एक्च्छल में ऐसा होता है वापस Swam के home page पर जाओंगे इसलिए मैं आपको बोला कि जैसे आप Swam Google Chrome पर सर्च करोंगे या जो भी आपको suitable browser पर सर्च करोंगे तो सबसे पहले आपको Swam सर् आपको फिल करने रिक्वाइर के गई है जिसमें नेम हो गया मॉबैल नमर हो गया अचा जो आपने साइनिंग किया वहाप पर email id आटोमेटिक या पर फिड हो जाएगा and age group जो है वह आपका डालतो है country जो है आपका क्या professional student वाला होगा शायद है ना बिल्कुल इसमें student वाल इस तरह से आपके सारी information आपको पूरा complete फिल करके terms and conditions and यहां पर I agree to follow the honor course ठीक है यह सारा आप यहां पर right right click कर दो and यहां पर save कर दो जैसे आप यहां पर save करोंगे तो आप जो है इस course में handle हो जाओंगे आपकी profile save हो जाएगी ठीक है next step जो भी होगी आपको इस हिजाब से आपको मिलते जाएंगे और सारे steps आप जब follow कर दोंगे तो आप इस course में handle हो जाओंगे अगर आपको check करना है कि course में हो गया नहीं हो गया तो वह मैंने आपको समझाया था जैसे वहां पर आप जो है अपना my course पर जाकर क्या चेक कर सकते हो कि मेरा जो course है वह एंदर हो चुका है नहीं हो चुका वगरा ठीक है आपके जो register email ID होगी उस पर भी आपको जो information मिल तो I hope यह वीडियो आपके लिए informative रहा होगा और if you like this video then don't forget to subscribe my channel in future भी और पी updates अगर चाहिए आपको या किसी particular topic पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे comment box में comment कर सकते हूं so thank you so much